चलो तो आज अपन को पढ़ना है class 9th का CBSE का ग्रेविटेशन। कौन सा चैप्टर है ना? जैसा बता रहा हूं वैसा प्रॉपर नोट्स बनाना और वैसा ध्यान से पढ़ना, बहुत इजी लगेगा। अच्छी तरीके से पढ़ोगे, है ना, इंटरेस्ट लेकर के पढ़ोगे तो बहुत इजी लगेगा। सिंपल भी है, ज्यादा टफ नहीं है। न्यूमेरिकल से लेकर के सारी चीजें अपन इसमें करेंगे। इसमें न्यूमेरिकल भी है, आपका थ्योरी भी है, डेरिवेशन भी है, जो भी चीजें हैं सब आप बहुत अच्छे से, बातें नहीं। तो चैप्टर का नाम लिखते हैं सबसे पहले, क्या लिखना है अपन को? ग्रेविटेशन। चलो तो सबसे पहले देखते हैं इस पूरे चैप्टर में अपना बैकग्राउंड। बैकग्राउंड मतलब भैया क्या क्या पढ़ेंगे अपन, है ना, बैकग्राउंड, चैप्टर का बैकग्राउंड। तो सबसे पहले पूरा कंसंट्रेशन, यहाँ एकदम भी बात नहीं करेंगे, कुछ भी चीज पेन when जो भी लेना है ले लेके रखो अपना, है ना। कॉपी नोट्स, नोट्स के लिए कॉपी, भले ही मैंने आपको प्रिंट आउट दिया है लेकिन फिर भी आप लोग नोट्स बनाएंगे, नहीं तो क्लास के बाहर जाएंगे, ठीक है। ये प्रिंट आउट अच्छा तुमको नहीं मिला है ना, दे दूंगा। अब इधर देखो, इधर इधर बैकग्राउंड। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे ग्रेविटेशन में? सबसे पहले अपन पढ़ेंगे इसमें केपलर्स लॉ, क्योंकि केपलर थे और उस समय उन्होंने दिया जब भाई कुछ भी नहीं था, खाली ऐसे देख करके आसमान में चीजों को देख देख के जमीन में ऐसे ड्राइंग बना बना के उन्होंने केपलर लॉ दिए, तीन लॉ जो आज भी करेक्ट हैं। सोच रहे हो? तो सबसे पहले पहले अपन पढ़ेंगे केपलर्स लॉ, फिर अपन पढ़ेंगे यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो न्यूटन बाबा ने दिया था, सेब गिरा था, कहानी सुनी होगी आपने, आपने ये भी बोला होगा क्यों गिरा था सेब उसके ऊपर, है ना। फिर पढ़ेंगे अपन यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, फिर अपन पढ़ेंगे इसके बाद फ्री फॉल। क्या पढ़ेंगे? फ्री फॉल। फिर क्या पढ़ेंगे अपन? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। जैसे आप कोई भी चीज को छोड़ दो यहां पर तो एक्सेलरेट करेगा, पहले स्पीड कम है, छोड़ दोगे तो स्पीड बढ़ते जाएगी, नीचे जाते जाएगा तो स्पीड बढ़ रही है मतलब एक्सेलरेट हो रहा है। और किसके कारण हो रहा है? धरती माता, है ना। सिर्फ धरती माता के कारण जो एक्सेलरेशन हो उसको बोलते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ये अपन पढ़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद अपन पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत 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 important, difference between mass and weight. एक आध कोई छोटा मोटा टॉपिक बीच में याद आएगा, इसी के बीच में पढ़ लेंगे। तो ये हो गया पूरा एक पार्ट पूरे चैप्टर का ग्रेविटेशन। एक्चुअल में जो फ्लूइड्स है वो भी आपको ग्रेविटेशन में दिया है, लेकिन एक्चुअल में इलेवेंथ में दो अलग अलग चैप्टर हैं, ग्रेविटेशन पूरा अलग और फ्लूइड्स, फ्लूइड, फ्लूइड जो बह सकता है, है ना, फ्लूइड वर्ड सुने हो ना पहले, वो अलग। अब उसमें क्या क्या पढ़ना है अपन को, ज्यादा कुछ उसमें भी नहीं पढ़ना है, है ना। उसमें अपन को पढ़ना है सबसे पहले प्रेशर होता क्या है, है ना, thrust and pressure. I think seventh और सिक्स्थ में था, सेवेंथ, सेवेंथ में था ना thrust and pressure, class six में भी था, सेवेंथ में भी था, एट्थ में भी था thrust and pressure, thrust and force, force and pressure, ऐसे करके उसका चैप्टर का नाम। अब यहाँ पर देखो, आगे देखो, आगे देखो, ठीक है। तो प्रेशर क्या होता है, इसकी यूनिट क्या है, ये सारी चीजें अपन देखेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे प्रेशर ड्यू टू लिक्विड या fluid, pressure due to fluid, pressure due to fluid. फिर अपन पढ़ेंगे पास्कल्स लॉ, फिर आर्किमिडीज प्रिंसिपल, लास्ट में पढ़ेंगे लॉ ऑफ फ्लोटेशन, फ्लोटेशन, ठीक है। बस कोई छोटी मोटी एक आध टॉपिक और होगी तो बीच में ये सब कुछ अपन को पढ़ना है। ओके, टोटल पूरा चैप्टर में टोटल Gravitation में ही पढ़ना है। तो स्टार्ट करें सबसे पहले केपलर्स लॉ से, है ना। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे, we will start with the Kepler's law. Kepler's के तीन लॉ थे, बहुत एकदम अच्छे से इज्जत से देखेंगे, मैं इज्जत से लिख रहा हूं आज ताकि इज्जत से आप लोग नोट्स बना पाओ, है ना। तो केपलर के तीन लॉ थे, पहले सुन लेंगे उसके बाद लिखेंगे। पेन रख दो एक बार, केपलर के तीनों नियम को ध्यान से सुन लो, गेट बंद करो, आवाज ले रहा है ये बैंड पार्टी की, भैया बंद करो, हाँ ठीक है। केपलर ने क्या क्या बोला, सबसे पहली बात जो केपलर ने बोली, उसने क्या बोली कि जो जितने भी प्लैनेट्स हैं वो सन के अबाउट सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं घूम रहे हैं। वो कैसे ऑर्बिट में घूम रहे हैं? एलिप्टिकल। कैसी ऑर्बिट में घूम रहे हैं? एलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रहे हैं, ठीक है। एलिप्स, एलिप्टिकल ऑर्बिट क्या होता है? जैसे सर्कल तो जानते हो, ये पूरा सर्कल एकदम, है ना, ये सर्कल। पैराबोला सुने हो? किसी भी चीज को फेंकोगे, देखना इसको ध्यान से देखना, इसका मोशन कैसा होगा जब मैं इसको फेंकूंगा, एकदम ऐसे कर्व्ड पाथ लिया, एकदम कर्व्ड पाथ, इसको बोलते हैं पैराबोला। क्या बोलते हैं? पैराबोला। ये सब कोनिक सेक्शन है, कोन के सेक्शंस हैं। जैसे सर्कल डिफाइन करते हो ना, वैसे होता है पैराबोला, ठीक है। और वैसे ही होता है एलिप्स। सर्कल को थोड़ा खींच दो तो ये जो फिगर बनता है इसको क्या बोलते हैं? एलिप्स। इनके बारे में डिटेल में इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ना है, है ना, टेंशन मतलब टेंथ में भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये एलिप्स, ये शेप है, जैसे सर्कल एक शेप है, स्क्वायर रेक्टेंगल एक शेप है मैथ्स में, वैसे ही एलिप्स भी एक शेप है, है ना। तो ये जो एलिप्स का जो शेप है इसी को अपन बोल रहे हैं एलिप्टिकल ऑर्बिट। तो सबसे पहले उसने क्या बोला, पहला केपलर का पहला नियम, केपलर का पहला नियम, पहला लॉ क्या बोला? All planet revolves around a sun in E double L आएगा ना, elliptical orbit with sun in one of the foci.
अब जैसे सर्कल का एक सेंटर होता है, वैसे एलिप्स में दो सेंटर टाइप के मान लो, उनको बोलते हैं फोकस, तो प्लूरल फोकाई, है ना। तो दोनों फोकस में से किसी एक फोकस में क्या है, सन, और बाकी चारों साइड कौन घूम रहा है, प्लेनेट। इस टाइप से इसका डायग्राम भी बनाते जाएँगे, ठीक है। सन एक फोकस में है और जो प्लेनेट है वो एलिप्टिकल ऑर्बिट में गोल घूम रहा है। ये केपलर ने दिया था लॉ। दूसरा लॉ, केपलर का दूसरा नियम, केपलर का दूसरा नियम, लाइन ज्वाइनिंग। पहले सुन लो तीनों, तीनों नियम सुन लो फिर लिखना, पहले तीनों नियम सुन लो। दूसरा नियम उसने क्या बोला, जो लाइन प्लेनेट और सन को जोड़ रही है, जो लाइन प्लेनेट और सन को जोड़ रही है, तो प्लेनेट आगे जाएगा तो वो लाइन भी आगे जाएगी, तो वो लाइन कुछ एरिया कवर करेगी, झाड़ू मारेगी कुछ एरिया को। जैसे मान लो पहले ये प्लेनेट, ये, ये जो लाइन ज्वाइनिंग है, तो ये प्लेनेट और ये सन के बीच में ये लाइन थी। अब मान लो प्लेनेट यहाँ आ गया तो वो लाइन यहाँ से यहाँ, तो ये इतना एरिया स्वाइप करी, स्वीप, स्वाइप जो भी बोलते हैं, है ना, स्वीप करी पूरा इतना एरिया। तो जो लाइन है जो सन और प्लेनेट को जोड़ती है, वो जो एरिया स्वीप कर रही है वो बराबर करेगी बराबर टाइम में। मान लो ये आप दस दिन में देख रहे हो, तो यहाँ पर भी दस दिन में अगर आप देखोगे तो ये एरिया और ये एरिया क्या होगा, बराबर। अगर समय बराबर तो एरिया भी बराबर। बात समझ में आया? ये केपलर का दूसरा नियम था। क्या बोला इसने, line joining, line joining sun and planet sweeps, S W double E P होगा ना, sweeps equal, sweeps equal area in equal interval of time. ठीक है, लिख लो, चलो दो ठोक लिख लो।
लास्ट में क्या लिखा है?
Foci, F O C I I, ठीक है, लिख लिए, थोड़ा फास्ट लिखो। Foci, F O C I I, focus का प्लूरल।
Line joining sun and planet sweeps equal area in equal interval of time. लिख लिए? हाँ, अब जल्दी लिखो। तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड ने नहीं आई आज, हैं?
बात नहीं हुई।
खाना वाना पच जा रहा है?
टाइम भी तो होना चाहिए ना, फोन कर लूँ।
आगे देखो तीसरा। अब देखो जो अपना प्लेनेट है वो सन के चारों साइड चक्कर काट रहा है, तो पूरा एक चक्कर काटने का जो टाइम है उसको बोलते हैं टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं? अर्थ का टाइम पीरियड कितना है?
365।
365 डेज, 365 दिन, पैंसठ, हाँ, 365 दिन में पूरा एक चक्कर काट रहा है। और सन के और अपने अर्थ के बीच में कुछ एवरेज दूरी है, अरे कम ज्यादा हो रही है ना, देखो सन और प्लेनेट कम दूरी और ज्यादा दूरी, तो एवरेज दूरी, एवरेज दूरी कैसे निकालते हैं? जो दो एक्सिस होती है, जैसे, जैसे अच्छा छोड़ो एवरेज दूरी मानो बस, एवरेज दूरी को मैं क्या बोल रहा हूं? आर। आर क्या है? प्लेनेट और सन के बीच की एवरेज दूरी। तो देखो दूरी बढ़ाओगे तो समय भी बढ़ेगा चक्कर काटने का, है ना। जो प्लूटो है उसको चक्कर काटने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, आज तक शायद तक एक चक्कर भी नहीं काटा है जब से पता चला है उसके बारे में, है ना। तो कुछ 80 ईयर्स या कितना है देखना पड़ेगा एक बार, उतने साल में जाकर के वो एक चक्कर काटता है सन के, सोचो, है ना। अब अपना अर्थ जो है वो 365 डेज में पूरा एक चक्कर काट ले रहा है, तो जैसे दूरी चेंज हो रही है तो समय भी बदल रहा है। और इसका कैलकुलेशन, इसका डायरेक्टली किस चीज के ऊपर प्रोपोर्शनल है, केपलर्स ने पहले बता दिया था कि T square is directly proportional to R cube, कि मतलब एक तरीके से कुछ कांस्टेंट लगा दोगे तो इक्वल टू आ जाएगा, कि मतलब समय के स्क्वायर जो है वो जो एवरेज दूरी है उसका क्यूब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, कि ये बढ़ाओगे तो ये बढ़ेगा। इसका भी अपन प्रूफ भी कर सकते हैं, इलेवेंथ में इसका प्रूफ है, है ना, न्यूटन ने बाद में प्रूफ किया। लेकिन इसको अपन लॉ क्यों बोलते हैं? क्योंकि जब ये दिया गया था तब उस समय तक क्या था, लॉ, इसका कोई सबूत नहीं था, बस उसने बोल दिया था, है ना, केपलर ने बोल दिया था कि T square is directly proportional to R cube, और बिल्कुल सही निकला ये। और ये जो तीन नियम है केपलर के, ये आज तक बिल्कुल सही है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी में अब नहीं दिया है, पहले के एनसीईआरटी में दिया था, अभी के एनसीईआरटी में नहीं दिया है, तो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है। हाँ, बट अगेन आपका बोर्ड एग्जाम होना नहीं है, स्कूल वाले अगर पढ़ाए हैं तो इंपॉर्टेंट है, नहीं पढ़ाए हैं तो इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, लिख लिए, आगे बढ़े। यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation, अगला हम जो पढ़ेंगे वो है यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation. ओके, लिख लिए, आगे बढ़े।
देखो इधर universal law of gravitation, pen रख दो सब कोई, पेन रख दो सब कोई। यूनिवर्सल लॉ ऑफ Gravitation क्या बोलता है? इस पूरे ब्रह्मांड में, खाली दुनिया नहीं, खाली ये छोटा सा अर्थ का गोला नहीं है ना, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे यूनिवर्स में, सोच रहे हो पूरे ब्रह्मांड के सामने एक बिंदु भी नहीं है अपना पूरा सोलर सिस्टम, उसके बीच में एक छोटा सा गोला अर्थ में बैठ के एक साइंटिस्ट ने पूरे यूनिवर्सल के बारे में बोल दिया, पूरे यूनिवर्स के बारे में बोल दिया। क्या बोला है ना, देखो क्या बोला कि पूरे यूनिवर्स में हर एक वस्तु हर एक दूसरी वस्तु को अपने तरफ खींच रही है। पूरे ब्रह्मांड में, सिर्फ सोलर सिस्टम नहीं, सिर्फ मिल्की वे गैलेक्सी नहीं, पूरा का पूरा यूनिवर्स, पूरे इस यूनिवर्स में है ना, अपना यूनिवर्स है ना, अपने पूरे यूनिवर्स में, पूरे ब्रह्मांड में हर एक वस्तु हर एक दूसरे वस्तु को अपने तरफ खींच रही है। इतना ही नहीं, उसने ये भी बोला, किसने? न्यूटन ने, है ना, न्यूटन की बातें ये। न्यूटन ने एक और बात बोली कि भैया ये जो फोर्स है, बल है जिससे खींच रहे हैं, फोर्स को हिंदी में क्या बोलते हैं? बल, है ना। तो ये जो फोर्स है, जिस फोर्स से दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे को खींच रहे हैं, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रोडक्ट ऑफ मासेज। मतलब अगर इसका मास दो किलो, इसका तीन, तो three into two six, six के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब इनका मास जितना बढ़ते जाएगा, इनके बीच की फोर्स भी, ताकत भी बढ़ते जाएगी। समझ में आ रहा है? पक्का है ना? चलो पहली बात तो ये बोली, और दूसरी बात एक और बोली कि भैया यही जो फोर्स है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है उनके बीच की दूरी के स्क्वायर के। मतलब मान लो इन दोनों के बीच की दूरी इतनी है, अगर मैं इनकी दूरी डबल करूंगा तो फोर्स चार गुना कम होगा। स्क्वायर के ऊपर डिपेंडेंट है ना, वन अपॉन डी स्क्वायर। अब सोचो दूरी को मैं डबल करूंगा तो स्क्वायर करने में टू टू सा फोर हो रहा है। तो अगर कोई दो ऑब्जेक्ट है सेम मास के, है ना, या अलग अलग मास के, बट सेम मास रख रहे हैं, मास को चेंज नहीं कर रहे हैं। अब अभी इनके बीच की दूरी मान लो कुछ है, तो इनके बीच में कुछ फोर्स है। अगर मैं इसकी दूरी डबल कर दूं तो दूरी डबल करने में फोर्स आधा नहीं होगा, कितना होगा? चार गुना कम होगा, वन बाई फोर्थ, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके? डी स्क्वायर के। इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब समझते हो ना, डी बढ़ेगा तो फोर्स कम होगा। कुछ सोचो ना, दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे से जितना दूर जाएगा उतना उनके बीच का फोर्स कम होगा, और वो भी स्क्वायर के ऊपर। कैसे, कैसे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है? स्क्वायर, दूरी का स्क्वायर। मतलब अगर मैं दो ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी तीन गुना कर दूं तो फोर्स नौ गुना कम हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, स्क्वायर है ना।
अगर मैं दो ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी चार गुना बढ़ा दूँ तो फोर्स सिक्सटीन टाइम, सोलह गुना कम हो जाएगा। समझ रहे हो? जा रहा है, जाके बैठ रहा है कि उड़ जा रहा है? बैठ रहा है ना। चलो तो अब इसी चीज को अपन याद करने की कोशिश करते हैं, एकदम आसान है। मैं चाहता हूं कि भैया आप लोग हाथ आगे करें और बोले इस गेट से निकलने से पहले हम आज यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन एकदम रट के जाएंगे। बोलो, किसी काम के नहीं है।
भैया पूछ लेना जाना।
हाँ चलो अब देखो क्या बोलना है। देखो इतना सिंपल सी बात है, देखो समझ में तो आ गया ना। दो बातें तो बोली न्यूटन भाई साहब ने कि पूरे ब्रह्मांड में हर एक वस्तु दूसरे वस्तु को अपने तरफ खींच रही है, जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रोडक्ट ऑफ मासेस और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है square of distance between them. Every object in this universe attracts every other object in this universe. फिर से, every object in this universe attract every other object in this universe with a force, with a force that is directly proportional to product of masses and inversely proportional to square of distance between them. बस यही रट के जाना है, है ना। Every object in this universe,
The object in this universe.
मैं डेढ़ बजे से लगातार भौंक रहा हूं ना, ठीक है, तो अब आवाज मेरी मेरे से ज्यादा तुम लोगों की होनी चाहिए, है ना। पांच चैप्टर पढ़ाए वो भी टेंथ वालों को। Every object in this universe
Universe.
attracts every other object in this universe
In this universe.
with a force that is directly proportional to product of masses,
That is directly proportional
product of masses, masses का product, and inversely proportional to square of distance between them.
to square.
Sufficient है कि एक लाइन और लिखवा दूं इसके आगे? सफिशिएंट है, एक लाइन और लिखना है तो लिख सकते हो, and n acts along the line joining their center. जैसे दो मासेस हैं, ये एक मास और ये एक मास, तो दोनों का सेंटर का जो लाइन ज्वाइनिंग है इसी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। ये नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा, लेकिन लिखोगे तो अच्छा है, मार्क्स कोई नहीं काटेगा। मतलब एक बार और सुनो इधर। अच्छा दो लोगों को ये बुक नहीं मिली है ना? हाँ ठीक है, दो आज मैं प्रिंट कर दूंगा, है ना। हो सकता है कवर ना लगे उसमें, बस कवर है नहीं क्योंकि। हाँ, every object in this universe attract every other object in this universe with a force that is directly proportional to product of masses and inversely proportional to square of distance between them and acts along the line joining their center. कौन बोलेगा पूरी क्लास में? ट्राई करो चलो।
Every object in this universe attracts every other object in this universe with force.
That is,
देखा योगेश
that is directly proportional to product of masses and inversely proportional to square of distance between them. बस, है ना? हाँ बोलो, बैठ जाओ।
Body in this universe attract every every other body in this universe with force that is uh, directly proportional to masses and product of masses and inverse square
Product of masses inversely proportional to
and inversely proportional.
between them. बैठ जाओ। हाँ आस्था खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ एकदम एकदम तुरंत।
याद नहीं है मुझे।
हाँ खड़े हो जाओ, ट्राई करो ऊपर मुंडी करके। हाँ,
Every object in this universe attract every other object in this universe with a force which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the
square of distance between them. बैठ जाओ। पीयूष खड़े हो जाओ। हाँ बोलो, बोलो।
Every object in this universe attract every object in this universe.
Every object in this universe attract every other object in this universe with a force that is,
Directly proportional to ma- product of mass and inversely proportional to square of distance.
हो गया है ना? हाँ नमन खड़े हो जाओ। नमन
Every body of every body in the universe connect
attracts,
attracts another body, body of the universe by force.
बैठ जाओ। इतना देर से बता रहा हूं फिर भी रटना वो बुक वाला ही है। हाँ बोलो।
Yeah, force.
Every object in this universe is uh, attract every other uh, object in this universe, which is with a force which is directly proportional to uh, uh, product of mass and uh, inversely proportional to square of distance between them.
Attract with a force product of square of distance between. बैठ जाओ। आगे देखो, बस लिखना बंद। आगे देखो जल्दी से, आगे देखो।
Force vector है तो डिस्टेंस कहाँ?
डिस्टेंस डायरेक्शन ना, और डायरेक्शन तो बताया ना, लाइन ज्वाइनिंग देयर सेंटर।
अरे।
चलो इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो सब कोई जल्दी से। हाँ मान लो दो मासेस हैं एम वन एम टू, दोनों के बीच की दूरी है डी, तो ये जो फोर्स है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम वन एम टू के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वन बाई डी स्क्वायर के। तो अगर दोनों को मिला के लिखें तो क्या लिखेंगे, F is directly proportional to M one M two by D square. और ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन को हटाने के लिए अपन ने एक कांस्टेंट डाला, उस कांस्टेंट का नाम है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या नाम है?
Universe.
Universal gravitational constant into m one m two by d square. ये जो फॉर्मूला है, ये जो इसको,
नींद में भी याद
याद होना चाहिए।
ठीक है, ये जो फॉर्मूला है ये आपको नींद में भी याद होना चाहिए। इज दैट क्लियर, है ना? तो फॉर्मूला क्या है, अगर दो मासेस हैं एम वन एम टू, बीच की दूरी डी, तो उनके बीच में कितना फोर्स लगेगा, G M one M two by D square, या आर स्क्वायर भी लिख सकते हो अगर दूरी आर है तो। Is that clear, is that clear? और अब यहाँ पर लिख देते हैं कैपिटल जी जो है वो क्या है, कैपिटल जी जो आपका यहाँ पर है, कैपिटल जी ये क्या है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक है, क्या है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू कितनी है, जो नींद में भी याद रखनी है, 6.67 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन। अब वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो फोर्स की एसआई यूनिट, फोर्स की एसआई यूनिट, हाँ तो न्यूटन बोलने में क्या इतना टेंशन हो रहा है। टेंथ में जब आओगे ना थोड़ा ये अपग्रेड कर लेना ना प्लीज, और ये मार्केट में नहीं मिलता है, ये आपके पास जो है इसी को अपग्रेड करना पड़ेगा। अरे इतना दिन से दो, दो चैप्टर हो गया, चिक चिक के चिल्ला दिया फोर्स का ऐसा यूनिट न्यूटन, फोर्स का ऐसा यूनिट न्यूटन, फिर भी बोलने में ये लोग भी दो जन बोले, वो भी धीरे धीरे, चलो कम से कम बोले तो भले धीरे धीरे। फोर्स की ऐसा यूनिट, डिस्टेंस की ऐसा यूनिट, डिस्टेंस की ऐसा यूनिट, डिस्टेंस की ऐसा यूनिट मीटर। अरे दूरी कैसे नापते हैं, ऐसा यूनिट मीटर।
हम लोग
मास कैसा यूनिट, मास, मास, मास को किलोमीटर, मास कैसा यूनिट, मास कैसा यूनिट केजी।
केजी।
अरे मास दो किलो तीन किलो केजी ऐसा यूनिट। मैं नहीं पढ़ा रहा हूं,
भैया हम लोग तो।